सबसे पहले बेटा I am really sorry कि मैंने बहुत ट्राई किया लाइव सेशन लेने का, लेकिन वाईफाई में कुछ इशू होने के कारण बार बार ये डिस्कनेक्ट हो जा रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों आपकी पढ़ाई वेस्ट करनी है, तो मैंने नॉर्मल ये वीडियो क्रिएट कर दिया। आप देखो और, और देखो कोई भी चीज़ आपकी मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है बेटा, समझो ध्यान से। तो चलो हम लोग देखते हैं फॉग। ये पोम हमारा बच गया था तो इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, फॉग। तो ये फॉग जो पोएम है ना बेटा, ये एक नेचर पोएम है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, नेचर पोएम, ठीक है। नेचर पोएम मैं क्यों कह रहा हूँ इसको, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ नेचर के पावर को शो किया जा रहा है। और ये लिखा किसके फॉर्म में है, ये लिखा गया है एक हाइकू के फॉर्म में है। अब ये हाइकू क्या होता है मैं थोड़ा बता देता हूँ, जापानीज हाइकू, ठीक है, जापानीज हाइकू। अब ये जापानीज हाइकू क्या होता है, जापानीज हाइकू में ना थ्री लाइन का पोएम होता है, ये थ्री थ्री लाइंस पोएम होता है, ठीक है। और इन थ्री लाइंस पोएम का जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ ऐसा होता है, फाइव सेवन फाइव, यानी फर्स्ट लाइन में आपका फाइव वर्ड्स होंगे, सेकेंड लाइन में भी आपके फाइव वर्ड्स होंगे, एंड थर्ड लाइन में, सॉरी सेकेंड लाइन में आपके सेवन वर्ड्स होंगे, एंड थर्ड लाइन में आपके फाइव वर्ड्स होंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके का फॉर्मेशन होता है हाइकू का। तो हमारे जो पोएट हैं कार्ल सैंडबर्ग, ठीक है, कार्ल सैंडबर्ग, तो कार्ल सैंडबर्ग ने इस पोएम को एज अ हाइकू के फॉर्म में लिखा है। हाँ, ये एक प्रॉपर हाइकू नहीं है, पर उन्होंने इसको मॉडिफाई किया है। तो इस पूरे के पूरे पोएम में ना, ना उन्होंने तीन थीम के बारे में बताया है कि थीम ऑफ नेचर, यानी नेचर का पावर क्या है, थीम ऑफ चेंज, किस तरीके से चेंज हमारे लाइफ का एक पार्ट है, एंड होप, किस तरीके से हमें अपने लिए होपफुल रहना चाहिए, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले बोला गया है कि जो हमारा नेचर होता है उसके पास इतना पावर होता है, यानी एज अ फॉग अगर हम देखें कि फॉग कहीं भी आता है तो धीरे धीरे आता है। हमारे यहाँ पे पोइट ने क्या किया है, एज अ फॉग, मतलब फॉग को एक बिल्ली के जैसा कंपेयर किया है, कैट से कंपेयर किया है। तो वो क्या बोलते हैं कि कैट जिस तरीके से दबे पाँव आता है, इसी प्रकार से फॉग जो है वो भी एकदम धीरे धीरे आता है। कुछ समय तक वो शहर के चारों ओर रहता है, उसके ऊपर रहता है, फिर वहाँ से वो निकल जाता है। तो कहने का मतलब क्या है कि फॉग नेचर का वो पार्ट होता है जो ठंड के समय में हमारे चारों ओर आता तो है, वो भी धीरे धीरे, उसके आने के बाद क्या होता है कि वो सारी चीज़ों को रोक देता है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि आपके स्कूल वगैरह बंद हो गए थे, है ना, क्यों? बहुत सारी गाड़ियाँ वगैरह नहीं चल रही थी, क्यों? इसके पीछे का रीज़न यही था कि फॉग ने सभी चीज़ों को रोक दिया था। तो इसने हमारे एक पावर को बताया, नेचर का पावर को, कि नेचर की पावर क्या है। देखो ये कुछ नहीं करता फिर भी ये कितनी कुछ कर, चीज़ें करके जाता है, ठीक है। दूसरा, ये थीम ऑफ चेंज की बात की गई कि कोई भी चीज़ जो होता है वो परमानेंट नहीं होता, वो एक ना एक दिन बदलेगा, ठीक है। क्या बोला है, the poet is suggesting that change is a part and parcel of our lives. We should learn to live with the change and never think that anything good और bad will remain for eternity. हमेशा के लिए कोई भी बुरी चीज़ हो जाए, अगर आपके लाइफ में दुख आ रही है तो कोई बात नहीं, सुख भी आएगी। सुख है तो जरूरी नहीं है कि हमेशा आपके पास रह जाए, ठीक।
नेक्स्ट, थीम ऑफ होप, इसका मतलब क्या हो गया कि आपके लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आते हैं वो बिना बताए आते हैं, है ना। जैसे कि फॉग कोई शहर में बिना बताए आता है, वैसे ही जो प्रॉब्लम्स होते हैं तो प्रॉब्लम्स भी क्या करते हैं, बिना बताए ही आपकी ज़िंदगी में आ जाते हैं, वो आपको बताते नहीं है कि हम आने वाले हैं। तो वैसे ही हमें उनसे भी डील करने आना चाहिए, हमें होपफुल रहना चाहिए कि नहीं एक ना एक दिन ये भी खत्म हो जाएगा, हम इससे लड़ सकते हैं, हम इससे डील कर सकते हैं। This is the central idea and theme of the poem fog. अब हम आगे देखते हैं the tale of Custard dragon. तो देखो बेटा, the tale of custard dragon की अगर मैं बात करूं तो इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थीम है, that is don't जज a book by its cover. ठीक है, हमें कभी भी किसी भी बुक को उसके कवर से जज नहीं करना चाहिए। डैट मीन्स कि किसी भी इंसान को, किसी भी चीज़ को उसके फिजिकल अपीयरेंस से हमें जज नहीं करना चाहिए। दूसरा इस पोएम का थीम हो जाएगा ब्रेवरी इज सिचुएशनल। इसका मतलब बेटा आप हमेशा तो बहादुर नहीं होते ना, ऐसा नहीं कि आप बहादुर हो तो आप अपनी बहादुरी हर एक जगह पे दिखाते रहते हो, ऐसा नहीं होता। जब सिचुएशन आता है तभी आप बहादुर बनते हो, तभी बहादुरी दिखाते हो। तो इन द सिमिलर वे हमारा इस पोएम का जो एक कैरेक्टर है डैट इज कस्टर्ड। ठीक है, कस्टर्ड जो हमारा क्या है, ये एक ड्रैगन है। ठीक है, तो ये जो ड्रैगन है ये बहुत ज़्यादा कॉवर्ड दिखाया गया है इस पूरे पोएम में शुरू से। बाकी सभी लोग अपनी बहादुरी की बोस्टिंग करते हैं, अपनी बहादुरी फेंकते रहते हैं कि हम ये हैं हम वो हैं, लेकिन जब समय आता है तो सभी लोग क्या होते हैं, डरपोक बन जाते हैं, लेकिन ये कस्टर्ड अपनी बहादुरी दिखाता है वहाँ पे। ठीक है, तो वही यहाँ पे शुरू से लास्ट तक लिखा हुआ है। देखो, Belinda is as strong as a barrel full of bears, Ink and Blink were brave as fearless enough to chase down lions down the stairs, and Mustard considered itself as a brave and angry tiger, है ना। But Custard never boasted about his might and power and instead always cried for a nice and safe cage. Custard कभी भी अपनी बहादुरी की बोस्टिंग नहीं करता, वो कभी दिखाता नहीं रहता कि मैं क्या हूँ, क्या उसके पास पावर है। वो हमेशा बोलता है मुझे भाई एक सेफ केज चाहिए, मुझे केज में रख दो। तो Belinda and all her pets use to make joke of Custard. बाकी सभी लोग ना कस्टर्ड का मजाक बनाते हैं। तो बेटा एक चीज़ याद रखना, जब आप टेंथ का एग्जाम देने जा रहा हूँ, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि Competency Based Questions पूछे जाएंगे। Competency Based Questions का मतलब नहीं होता कि आप रट्टा मारो, किसी भी चीज़ को रट्टा नहीं मारना, आपको समझना है, सीखना है कि ये चीज़ें क्यों है, कैसे है। आपको सिचुएशनल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। They would tease him mercilessly and call him bad names. Custard never reacted and rather accepted what they said. ठीक है, वो उसको डरपोक बोल रहे हैं, उसको चिढ़ा रहे हैं, उसको पर्सिवल बोल रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसे पता है कि वो क्या है। तो ये पोम हमें यही बताती है कि आप क्या हो, आपको पता होना चाहिए। दुनिया आपको जो बोल रही है बोलने तो इट डजेंट मैटर, ठीक है, फर्क नहीं पड़ता लोग आपको क्या बोल रहे हैं, आपको पता है ना आप क्या हो। जब सच सिचुएशन आएगी, समय आएगी तो आप अपनी बहादुरी दिखाओगे। So but when the pirate attack the house, लेकिन जब बेलिंडा के घर में उस पीरियड का अटैक होता है, सभी लोग जो अपने आप को, आ, बहादुर कहते थे, सो कॉल्ड ब्रेव कहते थे, वो सारे लोग क्या हो गए, छिप गए, चिल्लाते चिल्लाते इधर उधर चले गए। लेकिन सिर्फ एक कस्टर्ड ही था जिसको डरपोक माना जाता था, वो उठा और जाके उस पीरियड को वहीं पे खा गया। ठीक है, तो इसीलिए ये पोम हमें यही सिखाता है कि एक पर्सन को कभी भी उसके लुक पे और वो क्या है दिख रहा है उसके बेसिस पे हमें जज नहीं करना चाहिए। Every person is unique and capable in his own way. हर एक इंसान अपने ही वे में कैपेबल होता है चीज़ों को करने के लिए। तो इस तरीके से हमने सारे पोम जो है वो कवर कर लिए, सिर्फ एक पोम बचा है हमारा फॉर एन ग्रेगरी। और फॉर एन ग्रेगरी किसने लिखा है? डब्ल्यू बी येट्स ने, डब्ल्यू बी येट्स ने। और इसके पहले वाले पोम को किसने लिखा है? ओडेन नैश ने, ओडेन नैश ने, ठीक है। चलो, तो डब्ल्यू बी येट्स जो है वो हमें क्या बता रहे हैं बेटा यहाँ पे, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पोम को मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है चैनल पे, तो आप उसको जाके भी देख सकते हो। मैं इसको सिंपली बता देता हूँ। यहाँ पे जो हमारे डब्ल्यू बी येट्स है ना, वो, अ, एन ग्रेगरी से बातें कर रहे हैं, एन ग्रेगरी को बता रहे हैं। इस पूरा पोम का एक ही थीम है कि भाई हमें फिजिकल अपीयरेंस पे ध्यान नहीं देना चाहिए, ठीक है। जरूरी नहीं कि जो लोग फिजिकली ब्यूटीफुल हो, जो बाहर से देखने में बहुत ब्यूटीफुल हो, वो सच में भी इतने ब्यूटीफुल होंगे। तो वही बोला गया, the poet discusses the importance of physical appearance and beauty in the world. In the poem, young Anne desires to be loved for her inner beauty. However, the poet tells her that young men love her hair because of her golden hair. No one would love her if she did not have beautiful hair. कहने का मतलब क्या है कि हमारे पोएट कह रहे हैं कि देखो एन ग्रेगरी, तुमसे कोई प्यार इसलिए नहीं कर रहा, ये मत समझना कि वो तुम्हारे इनर ब्यूटी के कारण कर रहा है, अंदर तुम्हारे अंदर क्या क्वालिटीज है इसकी वजह से कर रहा है, नहीं, वो तुम्हें प्यार करता है क्यों? क्योंकि तुम्हारे हेयर्स इतने सुनहरे हैं, तुम्हारा, तुम बहुत सुंदर हो, तो तुम्हारे फिजिकल ब्यूटी के कारण लोग तुमसे प्यार कर रहे हैं, ये मत सोचना कि तुम्हारी इनर ब्यूटी के कारण कर रहे हैं। तो एन बिकम सैड, इससे एन क्या होती है, सैड हो जाती है। And however the poet consoles her by saying that God is the only one who loves humans because of their inner beauty rather than the physical beauty. तो वो ये भी बताते हैं कि सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ भगवान ही ऐसे हैं, गॉड ही ऐसे हैं जो किसी भी इंसान को उसके इनर ब्यूटी के कारण उससे प्यार करता है, बाकी लोग तो तुम्हारी फिजिकल ब्यूटी ही देखते हैं। The poet actually deals with the theme of dark reality of the world. ये हमारे इस डार्क रियलिटी को शो करता है, ठीक है। Here the things of individuals are appreciated as well as judged based on their physical appearance. ठीक है, हमारे इस दुनिया में लोग एक दूसरे को फिजिकल अपीयरेंस से ही जज करते हैं। And this is why there is racial discrimination on the basis of colour. ठीक है, ये गोरा है, ये काले हैं, गोरे लोगों को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, काले लोगों को उतना नहीं दिया जाता। तो ये सभी सभी क्या है, डिस्क्रिमिनेशन से हम क्या कर रहे हैं, लोगों को उसके स्किन के कलर पे, उसके ब्यूटी के बेसिस पे हम उसको जज कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, हमें लगता है कि वो बहुत अच्छा है, क्यों? क्योंकि वो बहुत अच्छा दिख रहा है, जबकि ऐसा नहीं होता। ठीक है, आ, ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ब्यूटीफुल जो, आ, ब्यूटी जो है वो आपके, आ, चेहरे पर हो, ठीक है, ब्यूटी आपके हार्ट में होनी चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से हमने यहाँ पे सारे poems कवर कर लिए हैं और बाकी भी हमने उधर कवर किया था। अब हम लोग देखते हैं सेकंड बुक हमारा जो इंपॉर्टेंट था वो बच गया है, उसको भी हम लोग कवर करते हैं और फिर ये लाइफ का मेरा जो मोटो होगा वो पूरे तरीके से ख़त्म होगा। एंड आप लोगों का सहयोग मुझे मिला and I am really very grateful, और ऐसे ही बने रहना बस।
थक सा गया हूँ बहुत ज़्यादा, दो घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं। तो इस पूरे के पूरे चैप्टर में हम देखते हैं ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी में क्या होता है कि एक डॉग होता है जिसका नाम होता है ट्रिकी, हम सभी को पता है, ठीक है। तो ट्रिकी वाला जो चैप्टर है, इस ट्रिकी को मिसेस पंपरे, मिसेस पंपरे बहुत ज़्यादा इसको ओवर फीडिंग करती है, बहुत ज़्यादा इसको खिलाती है, बहुत ज़्यादा खिलाती है, जिसकी वजह से बेचारा ट्रिकी क्या होता है, बीमार पड़ जाता है। तो इसका थीम क्या हो सकता है, इसका थीम यही होगा कि the theme of the story is about the blind love for the one whom we love the most. जिनसे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं उसको आंख बंद करके प्यार कर रहे हैं, जो मन में आ रहा है उसको सो कर रहे हैं, उससे जो मांग रहा है उसको सो दे रहे हैं, इससे क्या हो जाएगा, वो और ज़्यादा हैंडीकैप्ड हो जाएगा, ठीक है, और ज़्यादा वो बीमार पड़ जाएगा। तो मिसेस पंपरे अपने ट्री, इस ट्रिकी को अपने बच्चे के जैसा मानती थी, बहुत प्यार करती थी इससे, लेकिन इसी के वजह से बेचारा ट्रिकी बीमार पड़ गया। Mrs Pumphrey had no idea that her blind and extreme love for her dog Tricki would take him to trouble. उसने कभी बिलीव भी नहीं किया था, उसे कोई आइडिया नहीं था कि उसके इस तरह से उसको प्यार करना, यानी उस तरह से उसको खिलाना, लाड़ प्यार करना, यानी यहाँ पे एक वर्ड हम मैं डालना चाहूँगा, pampering, P A M P E R I N G, pampering, ठीक है। इसके आगे अगर मैं ओवर लगा दूँ तो ओवर पैम्परिंग यहाँ पे बहुत अच्छा वर्ड होगा। ओवर पैम्परिंग के वजह से, ठीक है, क्या हो गया, ट्रिकी जो है वो बीमार पड़ गया। Excessive love made Tricki sick and become a reason for illness, and thus excess of anything is bad for us even if we give it for a positive cause. ठीक है, कुछ भी हो जाए, अगर आपके पेरेंट्स आपकी सारी विश को फुलफिल करते जा रहे हैं बेटा, आप ध्यान रखना आपके पेरेंट्स आपको हैंडीकैप बना रहे हैं, ठीक है। अपने विश को खुद पूरे करने हैं तो कुछ विश अपने अनफुलफिल्ड भी रखो। नेक्स्ट, द थीफ्स स्टोरी। अब ये देखते हैं भाई थीफ्स स्टोरी का थीम क्या है, ये कौन से थीम पे बेस्ड है, friendship, betrayal, aspiration, connection, trust, guilt, change, kindness, loyalty, revenge, honesty. याद नहीं रखना आपको, बस इतना याद रखना है कि अनिल, अनिल ने क्या किया था, अनिल ने हरि सिंह पे ट्रस्ट किया था, ठीक है, उसने उसको काइंडनेस दिखाया, अनिल के लिए हम बोल सकते हैं। और अगर मैं बात करूं फ्रेंडशिप दिखाया, ठीक है, फ्रेंडशिप उसको दिखाया, एक कनेक्शन दिखाया अपना उसके साथ। तो ये सारी चीज़ें अनिल ने की। अगर मैं थीफ की बात करूं तो द थीफ ने क्या किया, उस थीफ की मैं बात करूं तो थीफ के अंदर उसने बिट्रे किया, बिट्रेयल उसके अंदर शो हो रहा है, ठीक है, और उसको पछतावा भी होता है। गिल्ट कौन करता है, वो थीफ करता है। चेंज किसके अंदर आता है, चेंज भी आता है उस थीफ के अंदर आता है। ऑनेस्ट कौन बन जाता है लास्ट में, वो थीफ बन जाता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ रिवेंज, रिवेंज लेने की बात अगर आई तो किसकी आई, ये कि वो मुझे पेमेंट तो कर नहीं रहा तो क्यों ना मैं उससे पैसे चुराऊं, ऐसे वाली जो फीलिंग आई थी। ट्रस्ट कौन करता था, ट्रस्ट अनिल करता था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने बता रखी कि अनिल जो है वो क्या क्या चीज़ शो करता है, थीफ जो है वो क्या शो करता है। दूसरा इसमें क्या बोला है कि the story is based on the fact that how love and kindness, किस तरीके से लव और kindness can transform even the most destructive minds of criminals and thief in this cruel world. कि सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव माइंड किसका होता है, क्रिमिनल्स का, ठीक है, क्रिमिनल्स का माइंड बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होता है। इनको भी अगर हम प्यार दें, इनको अगर हम काइंडनेस शो करें, इनको हम एजुकेशन दें, तो ये भी चेंज हो जाएँगे। इसलिए कहते हैं education is the most powerful weapon that can change the entire world. The human values and relations are more important, are important in life. Such values can change a person too. तो हमारे लाइफ में ह्यूमन वैल्यूज़, उनके रिलेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, एक पर्सन को पूरे तरीके से चेंज कर देते हैं। एक हरी सिंह यानी वो थीप, जो उसका रियल नाम था भी नहीं, वो चेंज करते रहता था। वो थीप जब अनिल के पास जाता है तो वो एक थीप ही रहता है, वो उसको लूटना चाहता है। लेकिन जब लास्ट के स्टोरी के लास्ट में, at the end of the story we can see that there is a change in him, so that he wanted to read and write, he wanted to be a gentleman, he wanted to be an educated man. ये सारी चीज़ें वो लास्ट लास्ट में बनना चाहता है। ठीक है, आगे चलते हैं। मिडनाइट विजिटर की अगर मैं बात करूं तो बहुत मस्त चैप्टर है। इसमें हमारा एक बहुत फेमस कैरेक्टर है ऑसिबल। ठीक है, ऑसिबल तो क्या बोला है, the story highlights the theme that wisdom is more powerful than other weapon. आपके पास हथियार है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास बुद्धि कितनी है। ठीक है, तो wisdom is more powerful than any other weapon. Ausable's intelligence is highlighted in the story. इस स्टोरी में ऑसिबल के इंटेलिजेंस को हाईलाइट किया गया है कि ऑसिबल जो है वो भले ही मोटा था लेकिन उसके इंटेलिजेंस कितनी थी। It also based on the theme that one should not जज a person by merely his appearance. Same वही the tale of custard dragon में जो हमने देखा, यहाँ भी वही बोला गया है। अब मैं थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ ताकि आपका जो ये टॉपिक है वो जल्दी खत्म हो जाए, आपका revision भी हो जाए। Ausable is fat and lazy but he is the most intelligent of all in the story. ठीक है, वो बहुत फैट होता है, लेजी भी होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो इंटेलिजेंट नहीं था, वो विटी नहीं था, वो विटी फेलो था। Also one must calm one's mind and use one's wit properly whenever the situation gets adverse. यानी जब आपके लिए कोई सिचुएशन एकदम एडवर्स हो जाती है, एडवर्स में जो आपके एकदम विरुद्ध चली जाती हो कोई भी ऐसी सिचुएशन, तो उस समय अपने दिमाग को काम रखना है और अपने बुद्धि का सही तरीके से यूज़ करना है। ठीक है, यही इस पूरे पोएम का थीम है कि ऑजिबल ने अपने दिमाग को शांत रखा, उसने उसके अंदर, आ, प्रेजेंस ऑफ माइंड था, उसने सभी चीज़ों को यूज़ किया और वहाँ पे वो मैक्स को क्या करता है, आउटविट कर देता है। ठीक है, आउटविट अच्छा वर्ड है, याद रखना। आउटविट का मतलब होता है मार देना, मार देना मतलब <laughs> उसको मात देना। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट में कुछ खास इसमें थीम नहीं है बेटा, इसमें ध्यान रखना। ऑनर अमंग थीव्स का यहाँ पे एक थीम आता है। ऑनर अमंग थीव्स का मतलब एक चोर जो है वो कभी दूसरे चोर को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, एक चोर जो है वो कभी दूसरे चोर का नुकसान नहीं करता। ये सिर्फ कहावत है क्योंकि हमने इस चैप्टर में देखा कि एक चोर ने दूसरे चोर को लूट लिया। ठीक है, यार नहीं लूट लिया घर यार का, है ना, वही हाल है। The message of this story is that we should not trust anyone without discovering about that person. हमें कभी भी किसी पर्सन पे एकदम ब्लाइंडली बिलीव नहीं कर लेना चाहिए जिसको भी हम मिलते हैं हम कि वो बहुत अच्छे हैं। क्यों? क्योंकि जो हॉरेस डैनबी है, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ हॉरेस डैनबी, तो अगर मैं हॉरेस डैनबी की बात करूँ तो हॉरेस डैनबी समाज में एक रिस्पेक्टेबल था, ठीक है, लेकिन वो कंप्लीटली ऑनेस्ट नहीं था। क्यों नहीं ऑनेस्ट था? क्योंकि उसका आदत थी कि वो रेयर एंड एक्सपेंसिव बुक बहुत पसंद था उसको। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, लाइक्ड rare and expensive books, उसको रेयर एंड एक्सपेंसिव बुक्स बहुत ज़्यादा पसंद थी, ठीक है। और 50 इयर्स का वो हो चुका था, अनमैरिड था, अनमैरिड, तो ऐसे आप पूरा का पूरा लिख सकते हो, ठीक है। अनमैरिड था, 50 इयर्स का हो चुका था, वो लॉक्स का बिजनेस करता था, तो किसी तरीके से उसको एक घर मिलता है सूट ओवर ग्रांज, उसकी वो पूरा का पूरा प्लानिंग करता है। यहाँ पे हम हॉरेस डेनबी के लिए बोल सकते हैं ही वॉज अ मेटिकुलस, जो हमने भी थोड़ा देर पहले यूज़ किया, मेटिकुलस प्लानर, ठीक है। वो एक मेटिकुलस प्लानर था, मीन्स सभी चीज़ों को एकदम सही तरीके से प्लान करके जाता था, शातिर चोर था, चीज़ें चीज़ों को प्लान करता था, और वो प्लान करके उस दिन गया था, लेकिन किसी तरीके से वो बेचारा धोखा खा गया उस लेडी थीफ के वजह से और उस दिन पकड़ा गया। तो इसीलिए कभी भी किसी पर्सन को हमें बिना डिस्कवर किए उस पर पूरे तरीके से भरोसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। Footprints without feet, इसमें हमें भाई ग्रिफिन के बारे में पता चलता है। ग्रिफिन बहुत अच्छा कैरेक्टर है, ग्रिफिन, ठीक है। ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो लिया गया है an invisible man, H G Wells के द्वारा ये लिखा गया है। तो इसमें ये बताया गया है कि अगर हम साइंस का यूज़ करें, अगर एक साइंटिस्ट जो होता है वो एक सच्चा साइंटिस्ट किसको कहेंगे हम, जो अपने साइंटिफिक डिस्कवरी का मिसयूज़ करे या फिर यूज़ करे। ऑब्वियस सी बात है जो यूज़ करे, लेकिन यहाँ पे ग्रिफिन ने क्या किया, अपने डिस्कवरी का मिसयूज़ किया, ठीक। उसने अपने आप को इनविजिबल तो बना दिया, लेकिन उससे उसने क्या किया, दूसरों का हार्म किया, लूटा, दूसरों को नुकसान पहुंचाया, क्लर्जीमैन को लूट लिया, है ना, ऐसे ही। हम्म। So about a scientist named Griffin who was searching for different ways that could make a man invisible. He got success when he developed a formula through which he could become visible, invisible. Uh, Footprints without Feet summary are all about the invisible man who cannot be seen but feel physically by touching. उसको छू कर पता कर सकते थे, सिर्फ वो इनविजिबल था। थीम क्या होगा इसका कि one should not misuse science and its great discoveries as this can turn even a brilliant scientist into a threatening lawless person. जैसे कि हमने देखा ग्रिफिन जो एक बहुत अच्छा पर्सन था, जो एक बहुत अच्छा साइंटिस्ट था, लेकिन उसने अपने डिस्कवरी का मिसयूज किया, है ना, और समाज के लिए एक थ्रेट बन गया, ठीक। तो अगर आपसे पूछा जाए कि assess Griffin as a scientist, Griffin को एक साइंटिस्ट के रूप में आप कैसे देखोगे, तो आप क्या बोलोगे, Griffin was not, Griffin was a brilliant scientist but he was not a true scientist, because a true scientist always work for the betterment of, uh, betterment of the society, he never misuses his invention और डिस्कवरीज, ठीक है, वो कभी भी अपनी डिस्कवरीज का मिसयूज नहीं करता है। मेकिंग ऑफ अ साइंटिस्ट की अगर मैं बात करूं तो मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट सा चैप्टर है बेटा आप लोगों के लिए। इसमें रिचर्ड एब्राइट, रिचर्ड एब्राइट के बारे में बताया गया है। रिचर्ड एब्राइट जो एक साइंटिस्ट थे, ठीक है, बायोलॉजिस्ट हम एक तरह से कह सकते हैं इनको। तो the central theme of the chapter is how perseverance, perseverance, dedication and hard work turn over a new leaf in life. अगर आप के अंदर परसिवरेंस है, लगे रहते हो, डेडिकेशन हो को अपने काम को लेकर आप हार्डवर्क करते हो, तो ऑब्वियस सी बात है एक ना एक दिन आपको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। इस पोम का, सॉरी, इस चैप्टर का थीम यही है। Also how important and how beneficial parental support can be. Parent का सपोर्ट होना कितना इंपॉर्टेंट है ये हम इस चैप्टर से देख सकते हैं कि रिचर्ड एब्राइट की मॉम थी, वो उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी। उनके लाइफ में उनका बहुत बड़ा रोल था। जब वो छोटे बच्चे थे उस समय वो उसको उनको टॉय ला के देती थी, ऐसे टॉय ला के देती थी जो उनके लिए हेल्पफुल रहे, टेलीस्कोप ला के देती थी, कैमरास ला के देती थी, ताकि वो इंगेज रहे इन्हीं सभी चीज़ों में, साइंटिफिक चीज़ों की, और उनका जो इंटरेस्ट है वो बना रहे, है ना। तो next, it is reflected in this chapter at the poet mention how Ebright's mother has played a crucial role in carving his career. Another main theme was the importance of a mentor और role of a mentor in life. आपके लाइफ में एक मेंटर का क्या रोल होता है ये भी हमें इस ये चैप्टर बताता है। जैसे कि डॉक्टर अर्कुहट, ठीक है, डॉक्टर अर्कुहट ने एज अ मेंटर उनका बहुत हेल्प किया। जब जब उन्होंने एडवाइस मांगा तब तक डॉक्टर अर्कुहट ने आप उनको एडवाइस किया। तो आपके लाइफ में भी जो आपके मेंटर होते हैं, आपके टीचर्स होते हैं, वो आपको बहुत हेल्प करते हैं। तो उनकी बात आपको माननी है, उनसे आपको हेल्प लेते जाना है और सीखते जाना है, आगे बढ़ते जाना है, ठीक है। इसमें बहुत सारे टर्म्स आते हैं कि इस जब वो हाई स्कूल में थे तब उन्होंने क्या किया, उनको क्या मिला, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा लर्न कर लोगे वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक। गूगल पे आप सर्च करोगे ट्रिक तो वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। मैं सारी चीज़ें एक बार में नहीं कर पाया, I am really sorry for it. एक चीज़ यहाँ पे याद रखना कि जब तक वो क्लास सेकेंड में थे तब तक उन्होंने 25 स्पीसीज ऑफ बटरफ्लाइज को पकड़ लिया था, है ना। उन्होंने प्लांट हार्मोन्स को, अ, निकाला था। प्लांट हार्मोन्स किस लिए, सबसे पहला उनका जो एक्सपेरिमेंट था, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में उनको कुछ नहीं मिला था। क्यों? क्यों क्यों उन्होंने सिर्फ फ्रॉग के टिश्यू को स्लाइड में दिखा दिया था कि वो किस तरीके से काम करता है, तो इसमें उनको कुछ नहीं मिला। दूसरे टाइम उन्होंने ये ट्राई किया कि जो मोनार्क प्यूपा है उनके अंदर एक बीमारी आ रही थी, ठीक है, एक डिजीज़ आ रहा था। वो डिजीज़ किसके वजह से, मोनार्क बटरफ्लाइज पे डिजीज़ आ रहा था, वो किस लिए आ रहा था, कुछ इंसेक्ट्स की वजह से, ठीक है। तो उन्होंने ये भी प्रूव कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद उन्होंने ये देखा कि जो वाइसरे बटरफ्लाइज थी, वाइसरे बटरफ्लाइज जो होती हैं वो वाइसरे बटरफ्लाइज किसको कॉपी करती है, मोनार्क को, ठीक है। मोनार्क बटरफ्लाइज को ये कॉपी करती है। इसके पीछे का रीज़न क्या था कि जो बर्ड्स होते हैं, बर्ड्स को वाइसरे खाने में बहुत टेस्टी लगता था, तो वो अपने आप को बचाने के लिए वो मोनार्क की तरह दिखना चाहते थे। क्यों? क्योंकि बर्ड्स को मोनार्क पसंद नहीं था, ठीक है। जो नॉर्मल बर्ड्स होती थी वो क्या करती थी, मोनार्क को खाती थी, सॉरी वाइसरे को खाती थी, मोनार्क को खाना पसंद नहीं करती थी। इसलिए वाइसरे जो है वो अपने आप को मोनार्क की तरह दिखाना चाहते थे ताकि बर्ड्स को लगे कि ये वाइसरे नहीं, ये मोनार्क है, उसको छोड़ दे। लेकिन एक बर्ड का यहाँ पे नाम दिया गया स्टार्लिंग, ठीक है। स्टार्लिंग एक ऐसे बर्ड है जो सिर्फ मोनार्क को खाती है, वो वाइसरे को नहीं खाती, तो ये कम है। नेक्स्ट, उसके बाद उन्होंने एक हार्मोन के बारे में डिस्कवरी किया कि मोनार्क प्यूपा के बॉडी में जो छोटे-छोटे टाइनी ट्यूबल टाइनी डॉट्स जो होते हैं वो सिर्फ क्या ऑर्नामेंटल के लिए है या फिर उसके पीछे कोई रीज़न है। तो उन्होंने ये डिस्कवर किया कि वो हार्मोन्स उनके बेटरमेंट के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कई एक्सपेरिमेंट भी किए जिसमें उन्होंने ये दूसरे को दिखाया कि वो हार्मोन का होना उनके लाइफ में, उनके बॉडी में बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं होगा तो शायद एक मोनार्क प्यूपा कभी बड़ा होकर एक बटरफ्लाई ही ना बन पाए। नेक्स्ट, द नेकलेस की अगर बात करें तो नेकलेस में हमें तीन थीम दिखती है। ग्रीड एंड वैनिटी की अगर मैं बात करूं, अपीयरेंस एंड रियलिटी की बात करूं, प्राइड की बात करूं। अगर मैं वैनिटी की बात करूं तो वैनिटी के मतलब क्या होगा, एक तरह से हम कह सकते हैं लालच, लालच तो हो ही गया, घमंड, हम घमंड कह सकते हैं, प्राइड, ठीक है, हम घमंड की बात करें तो मटिल्डा जो थी, मटिल्डा एक ऐसी लेडी थी जो उसके पास था वो उससे कभी खुश नहीं होती थी, जो उसके पास नहीं था वो उसको देखती थी। तो ऐसे ही अगर हम अपने लाइफ में जो हमारे पास है हम उसको ना देखें, जो हमारे पास नहीं है हम उसको देखेंगे तो हम कभी हैप्पी नहीं हो सकते। एक और बहुत बड़ा थीम है कि one must not forget one's ground reality, आखिर वो रियलिटी में है क्या, and try to be happy for whatever one has in his life. तो आपके लाइफ में क्या है उसको लेकर आपको खुश जरूर होना चाहिए, इस चीज़ पे आपको ध्यान नहीं देना कि आपके पास क्या नहीं है, ठीक है। मैं भी थोड़ा देर पहले आपको बताया आपको सेटिस्फाइड नहीं होना है लेकिन हैप्पी ज़रूर होना है। आप हैप्पी नहीं होगे तो कुछ कर ही नहीं पाओगे, ठीक। तो अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछता, पूछ सकता है कि how could Matilda have avoided her ruin, वो अपने बर्बादी को कैसे रोक सकती थी अगर उसने बता दिया होता सच कि भाई, आ, तुम्हारा जो तुमने नेकलेस दिया था वो नेकलेस खो गया तो बताओ कितना का खर्चा पड़ेगा मैं तुम्हें दे दूंगी। तो अगर उसने एक बार पूछ लिया होता तो शायद उसकी ज़िंदगी बर्बाद ना होती। दूसरी बात कि अगर उसने एक्सेप्ट कर लिया होता कि उसके पास कुछ नहीं है तो वो उस बेसिस पे अपने आप को ढाल के चले, है ना, उसी तरह से वो पार्टी में चल जाती, उतना महंगा लेने की क्या ज़रूरत थी उसको, तो भी वो बच जाती। तो हम कह सकते हैं the necklace, the necklace became the cause of Matilda's ruin. तो वो जो नेकलेस ही तो था जो मटिल्डा की बर्बादी का कारण बना, ये नेकलेस, इसलिए इस चैप्टर का नाम भी नेकलेस रखा गया है। ये किस तरीके से एक नेकलेस, ये सिर्फ मटिल्डा की बात नहीं है, हमारे लाइफ में भी फॉलो होता है। किस तरीके से हम जो रियलिटी है उसको फेस नहीं करते हम। आजकल आप देखते हो कि फिल्टर, लोग फिल्टर कॉपी, फिल्टर कॉपी बोल रहा हूँ, हाँ, लोगों को फिल्टर वाले पिक्चर्स, फिल्टर वाले वीडियोस ज़्यादा पसंद होते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसमें अच्छे दिखते हैं, रियल लाइफ में भले ना दिखे, है ना, अपनी रियल ब्यूटी से उनको प्यार नहीं है, उनको फिल्टर वाली ज़िंदगी से प्यार है। तो ऐसा नहीं करना बेटा, आप लोग कोशिश करो कि आप जितने हो सके वो रियल रहो, फिल्टर वाली ज़िंदगी कब तक चलेगी। नेक्स्ट, भोली, अगर मैं चैप्टर की बात करूं तो इस चैप्टर में भोली का मतलब क्या होगा, एकदम सिंपल गर्ल, ठीक है, जिसको लोग सिंपल ही समझते थे, इसको सिंपलटन याद रखना। Bholi was not a simpleton, Bholi was called simpleton, उसको सिंपलटन बोला जाता था, वो सिंपलटन थी नहीं। आप नहीं कह सकते कि भोली मूर्ख थी, ठीक है, आपको कहना है कि भोली वाज कॉल्ड, उसको कहा जाता था कि तुम मूर्ख हो। तो इसका थीम क्या है, कि the impact of family on children, किस तरीके से फैमिली का बच्चों के ऊपर कितना बड़ा रोल होता है, ठीक है। मेरी आंखें दर्द करने लगी इतने देर से कंटिन्यूस लाइफ लेते लेते थक सा गया हूँ मैं, कोई बात नहीं, थोड़ी सी और बची हुई है। हाँ, तो एक फैमिली का बच्चों, बच्चे पे क्या इफेक्ट पड़ता है। Bholi is a little girl, Bholi एक छोटी सी बच्ची है, who falls to develop, fails to develop self confidence because of her parents attitude towards her, क्योंकि उसके पेरेंट्स का एटीट्यूड उसके और अच्छा नहीं था, उसके पेरेंट्स अच्छे से उससे बात नहीं करते थे, उसको नेग्लेक्ट करते थे, इस वजह से भोली जो है वो अपने अंदर कभी वो सेल्फ कॉन्फिडेंस इकट्ठा ही नहीं कर पाई, गेदर ही नहीं कर पाई जो उसको करना चाहिए था। And the story hints at why family supports and emotional and secure, sorry, emotional security are essential for proper child development. तो ये स्टोरी हमें ये भी सिखाती है कि किस तरीके से फैमिली का सपोर्ट, सिर्फ नॉर्मल सपोर्ट नहीं, फिजिकल सपोर्ट नहीं, बल्कि इमोशनल सपोर्ट भी ज़रूरी है किसी भी बच्चे के प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए। तो इससे अगर क्वेश्चन आपसे पूछे तो आप बता दोगे। हम्म। Also disabled children must be given encouragement. जो बच्चे डिसेबल्ड होते हैं, थोड़े से स्लो लर्नर्स होते हैं, उनको इंकरेजमेंट देने की ज़रूरत है, लव देने की ज़रूरत है, एजुकेशन देने की ज़रूरत है, जैसे हम नॉर्मल को देते हैं। यहाँ पे एक बहुत बड़ा रोल होगा भोलीज मदर, ठीक है, भोलीज मदर। तो एक क्वेश्चन था कि ऐसा कहते हैं कि भगवान हर जगह नहीं हो सकते, इसलिए उन्होंने माँ बनाया। तो क्या भोली की जो मॉम है वो एक आइडियल मदर के रूप में फिट करती है? ऑब्वियस सी बात है कि नहीं करती। क्यों? क्योंकि भोली की मॉम कभी भोली की केयर ही नहीं करती। वो इवन बोलती है कि क्या दिक्कत है, विशंभरनाथ पचास साल का है ना, कोई बात नहीं, भोली है, ये भी तो देखने में सुंदर नहीं है ना, इसके पास बुद्धि है, कर दो शादी इसकी, ठीक है। तो किसी भी अगर मैं बात करूँ पॉइंट पे, भोली की मॉम जो है वो एक आइडल मदर नहीं होती। अगर होती भी है तो कौन होती है? एब्राइट्स की मदर, एब्राइट्स मदर। तो यहाँ पे आपको कंपैरिजन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि भोली की मॉम और एब्राइट की मॉम में आपको क्या डिफरेंस दिखता है, वो आप दोनों के चैप्टर के रेफरेंस में बताओ, ठीक है, तो आप बता दोगे, ठीक है। Next, the book that save the earth, जो हमारा लास्ट चैप्टर है, इस चैप्टर में एक, अ, एलियन होता है जिसका नाम होता है थिंक टैंक, ठीक है, बहुत बुद्धि वाला होता है ये, अपने आप को बहुत बड़ा बुद्धिमान समझता है, है ना, गोल ऐसे अंडे वाले सर का होता है ये, ऐसे ऐसे करके, ये समझो थिंक टैंक है। तो क्या बोला है कि the book that save the earth is based on the theme that half paid knowledge is always dangerous. अगर आपके पास <laughs> कहते हैं ना half knowledge is always dangerous, अगर आपके पास पूरा नॉलेज नहीं है ना तो आप उस चीज़ में कूदो मत, जिस चीज़ का आपके पास ज्ञान नहीं है उस चीज़ में मत कूदो, ठीक है। ये क्या करेगा, आपके लिए डेंजर क्रिएट कर देगा। It also tells us how an old book of rhyme Mother Goose save the world from Martian invasion. Invasion का मतलब क्या होता है बेटा? इन्वेजन का मतलब होता है अटैक। किस तरीके से एक पुराने बुक ने, एक बच्चों के राइमिंग बुक ने मार्स इन्वेजन से हमारे अर्थ को बचा लिया। The play is set in the twenty fifth century, but historian Terse The hysteroscope and brings us back to the 20th century, 5 centuries back, and the play begins with great and mighty think tank with the people of Mars central, uh, central control. क्या कंट्रोल सेंटर होगा ना, कंट्रोल सेंटर, हाँ, और यहाँ पे मार्क्स नहीं होगा, मार्स होगा, ठीक। तो यहाँ पे जो थिंक टैंक होता है वो बहुत ज़्यादा अपने आप पे बोस्टिंग करता है, अपने आप को बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट समझता है, और जब ये चाहता है कि जितने भी उसके वहाँ पे लोग हैं ना वो सारे के सारे उसकी तारीफ़ करें, जैसे नूडल हो गया, नूडल उसकी तारीफ़ करे, और सर्जेंट ऊप, आयोटा सब उसके ऑर्डर माने, ठीक है। तो ये हमारा हो गया चैप्टर ख़त्म। यहाँ तक हमने सारी चीज़ें कवर कर ली है, हमने पूरा का पूरा इस वीडियो में कवर किया है शुरू से लास्ट तक। एंड आई होप कि ये मेहनत आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। सच में मैं बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड हो चुका हूँ अब। And, uh, wish you good luck for your examination. अच्छे से पढ़ाई करो, कोई भी अगर डाउट हो नीचे तो ज़रूर मुझे बताना। Let me know all your doubts and anything that you need from me, from my side, है ना। और बस लगे रहो बेटा, जो है जैसा है, इंग्लिश को ज़्यादा टफ मत लेना, summaries वगैरह कंप्लीट कर लो। फिर मैं लाइव लूँगा, लाइव नहीं लूँगा तो मैं वीडियो ज़रूर बना दूंगा, क्योंकि लाइव लेना पॉसिबल मुझे नहीं लग रहा है। तो कल एक आपके पास वीडियो आ जाएगी लेटर्स की, ठीक है, कि लेटर्स जो हैं वो कितने टाइप्स के आपके आ रहे हैं, कैसे लिखना है। लेटर्स का मैंने ऑलरेडी बना रखा है, एक बार मैं एनालिटिकल पैराग्राफ का आपको revision करा दूंगा वन शॉट, ठीक है। तो जितनी जल्दी हो सके मैं सारी चीज़ें का revision करवा दूंगा। प्लीज़ आप चैनल पे बने रहना, और जो भी कमेंट है, फीडबैक है, जरूर नीचे वहाँ पे देना। It will be highly acceptable. Thank you so much for watching this video. मिलता हूँ दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए take care, be safe, keep learning and keep watching, and wish you all the best for your examination. फाड़ देना, झंडे गाड़ देना, प्लीज़ आके नीचे कमेंट करना कि इंग्लिश का एग्जामिनेशन कैसा गया। Thank you so much.